जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे youtube channel sp classes में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए IAS Interview में पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण सवाल। तो चलिए देखते हैं आपसे इन सवालों के कितने जो है आंसर आपसे बनते हैं। आप कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँचे। और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और आपके लिए पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना होगा IAS study trick. यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन अवश्य करें। तो चलिए देखते हैं IAS Interview में पूछे गए कुछ ऐसे सवाल जिनका उत्तर दे पाना बहुत ही कठिन है। तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, आप नाश्ते में कभी भी क्या नहीं खा सकते? अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर ज़रूर बताते जाएं और आखिरी में आपको बताना है कि कितने आंसर आपसे सही बने, कितने क्वेश्चन के जो आंसर हैं आपसे सही बने। तो इसका आंसर क्या हो, हो सकता है कि आप नाश्ते में कभी भी क्या नहीं खा सकते। तो इसका जो राइट आंसर है वह है डिनर, यानी कि रात का खाना। तो रात का जो खाना है वह आप नाश्ते में नहीं खा सकते क्योंकि वह खाना कहलाएगा। इस प्रकार अगला क्वेश्चन अपना होगा, जेम्स बॉन्ड एयरप्लेन से बिना पैराशूट के कूदने के बाद भी जिंदा हैं, यह कैसे संभव है? तो आपको बताना है यह कैसे संभव है। जल्दी से बताइए कमेंट में आंसर अगर आपसे बनता है। क्या होगा इसका right answer? James Bond airplane से बिना पैराशूट के कूदने के बाद भी जिंदा है, यह कैसे संभव है? क्वेश्चन नंबर दो, राइट आंसर क्या होगा इसका? जल्दी से बताइए, कमेंट में आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है क्योंकि प्लेन उस समय रनवे पर ही थी। तो इस प्रकार वह जो प्लेन थी वह रनवे पर थी, इससे जो है पैराशूट के कूदने के बाद भी यह कैसे हैं, जिंदा हैं बिना पैराशूट के। अगला क्वेश्चन है, भारी बारिश के बीच रात में आप कार से जा रहे हैं। आप एक बस स्टॉप से गुजरते हैं जहां तीन लोग बस का इंतजार कर रहे हैं। इस प्रकार सवाल है, भारी बारिश के बीच रात में आप कार से जा रहे हैं, आप एक बस स्टॉप से गुजरते हैं जहां तीन लोग बस का क्या करते हैं, इंतजार करते हैं, जिनमें कौन-कौन लोग होते हैं, एक बूढ़ी औरत जिसे तुरंत मदद चाहिए, एक पुराना दोस्त जिसने कभी आपकी जान बचाई हो, और एक लड़की जो आपके सपनों की साथी हो सकती है। कार में आप दो लोगों को बैठा सकते हैं। इस परिस्थिति में आप क्या करेंगे? तो इस परिस्थिति में आपको बताना है क्या करेंगे आप इस परिस्थिति में। क्या होगा इसका राइट आंसर, जल्दी से सोच के बताइए। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है उम्मीदवार ने कहा। तो जिससे यह पूछा गया था उसने बताया था इसका आंसर कि मैं अपनी कार की चाबी अपने दोस्त को दूंगा, वह दोस्त कार में बूढ़ी औरत को अस्पताल ले जाएगा, जबकि वो अपनी सपनों की साथी के साथ बस स्टॉप पे रुकेगा। इस प्रकार इसका आंसर होगा। और अगला क्वेश्चन है, क्या आप नाम ना लेते हुए लगातार तीन दिन बुधवार, गुरुवार, रविवार, बुधवार, शुक्रवार, रविवार को नाम दे सकते हैं? तो क्या नाम दे सकते हैं बताइए। क्या आप नाम ना लेते हुए, नाम नहीं लेना आपको, नाम नहीं लेना है, तो क्या नाम दे सकते हैं इसके, जल्दी से बताइए। क्या आप नाम न लेते हुए लगातार तीन दिन बुधवार, शुक्रवार और रविवार को क्या नाम दे सकते हैं? तो इसको दे सकते हैं कल, आज और कल। इस प्रकार इनको नाम दे सकते हैं, कल, आज और कल। अगला क्वेश्चन होगा, साक्षात्कारकर्ता ने उम्मीदवार के लिए एक कप कॉफ़ी का आदेश दिया। कॉफ़ी आ गई और उम्मीदवार से सामने, उम्मीदवार के सामने रख दी गई। फिर उम्मीदवार से पूछा गया, व्हाट इज बिफोर यू? तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए, कमेंट में आंसर बताना है। साक्षात्कारकर्ता ने उम्मीदवार के लिए एक कप कॉफ़ी का आदेश दिया। कॉफ़ी आ गई और उम्मीदवार के सामने रख दी गई। फिर उम्मीदवार से पूछा गया, व्हाट इज बिफोर यू? तो इसका आंसर जो होगा वह है, तो उम्मीदवार ने क्या आंसर दिया था, कैंडिडेट ने जो आंसर दिया था वह था टी में अपना जवाब दिया। तो टी में, टी में अपना जवाब दिया।
जबकि इंटरव्यू, इंटरव्यूअर ने पूछा था यू जो अल्फ़ाबेट के पहले क्या आता है, यू अल्फ़ाबेट के पहले क्या आता है, तो यू के पहले टी अल्फ़ाबेट आता है, इसीलिए कैंडिडेट ने चाय कहा। तो इस प्रकार जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पहिए का आविष्कार होने के बाद क्या हुआ? तो क्या हुआ? पहिए का आविष्कार होने के बाद क्या हुआ, जल्दी से बताइए अगर आपसे आंसर बनता है। पहिए का आविष्कार जो हुआ फिर इसके बाद क्या हुआ? तो इसका आंसर होगा, उम्मीदवार ने जवाब दिया पहिए का आविष्कार एक क्रांति लेकर आया। इसका जवाब दो लेवल पर है, जहां पहली बार में यह था, क्या था, पह, एक पहिए का मूल कार्य बताता है जो कि घूमना है, और दूसरे लेवल पर पहिए के आविष्कार के कारण दुनिया में क्रांति आई, इसलिए क्रांति का तर्क भी सही है। इस प्रकार अगला क्वेश्चन होगा, अगर एक दीवार बनाने के लिए आठ पुरुषों को दस घंटे लगें तो इसे बनाने के लिए चार लोगों को कितना समय लगेगा? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर एक दीवार बनाने के लिए आठ पुरुषों को दस घंटे लगते हैं तो उसी को बनाने के लिए चार लोगों में कितना समय लगेगा? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है वह है बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यह पहले से ही बन चुकी है। तो वह दीवार आठ लोगों ने पहले से ही बना दी, तो अब चार लोग क्यों बनाएंगे? इस प्रकार इसका जो है आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मेरा मोर, सॉरी, मोर एक चिड़िया है जो अंडे नहीं देता, तो मोर के बच्चे कैसे जन्म लेते हैं? तो क्या होगा इसका राइट आंसर? मोर एक चिड़िया है जो अंडे नहीं देता, तो मोर के बच्चे कैसे जन्म लेते हैं? तो क्या होगा इसका राइट आंसर, जल्दी से बताइए। अगर आपसे बनता है इसका आंसर बताइए कमेंट में क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वह है, उत्तर है इसका मादा मोर अंडे देते हैं, नर मोर नहीं। तो पता है आपको जो मादा मोर होते हैं वह अंडे देते हैं, नर मोर नहीं। इस प्रकार इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन होगा, एक हत्यारा को पुल मौत की सजा सुनाई गई। तो जो एक हत्यारा था उसको मौत की सजा सुनाई गई, उसे तीन कमरे को दिखाए, उसे तीन कमरे दिखाए गए। पहला कमरे में आग थी, दूसरे में हत्यारे थे और तीसरे में बाघ है जो तीन साल से भूखा है। हत्यारे को कौन से कमरे में जाना चाहिए? तो कौन से कमरे में जाना चाहिए जल्दी से बताइए। पहले में आग थी, दूसरे में हत्यारे थे और तीसरे में बाघ थी जो तीन साल से भूखी थी। तो कौन से कमरे में जाएगा वह हत्यारा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है कमरा नंबर तीन। कमरा नंबर तीन, क्योंकि तीन साल से भूखे शेर अब तक मर चुके होंगे। तो इस प्रकार जो बाघ था वह तीन साल से कैसा था? भूखा था, तो तीन साल में वह मर चुका होगा। इस प्रकार अगला क्वेश्चन है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, इतने ही क्वेश्चन थे। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, और इसी तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है और ऑल पर क्लिक करना है ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपके यहाँ तक पहुँचे। और आपको वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए। आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक, यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और आईएएस में ही एस इंटरव्यू में जे जो क्वेश्चन है, इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वह पूछे गए हैं। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलें। फेसबुक में आप सर्च करें sp classes youtube channel, इस प्रकार आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।